आज के इस वीडियो में हम 2D plus 3D wrench बनाने वाले हैं, जिसमें हम 2D में पूरे रेंज को बनाएंगे, उसमें डायमेंशन अप्लाई करेंगे, सेंटर लाइन अप्लाई करेंगे और इस रेंज को किस तरह से हम बना सकते हैं इसके पूरे मेथड को एक्सप्लेन करेंगे। और साथ ही साथ हम लोग इसका 3D भी यहाँ पर क्रिएट करेंगे। देख सकते हो ये रेंच है जो कि हमने 3D में इसे बनाया हुआ है। तो 2D plus 3D दोनों हम लोग इस ट्यूटोरियल में देखने वाले हैं। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर राइट साइड के पोर्शन से स्टार्ट करने वाला हूँ। तो यहाँ पर सारे डायमेंशंस हमें दिए गए हैं। तो हम सबसे पहले यहाँ पर देखेंगे इस पॉइंट को हम एज ए ओरिजिन कंसिडर कर लेंगे और यहाँ से हम लोग स्टार्ट करेंगे अपने ड्राइंग को इस पॉइंट से। तो यहाँ से आप देख सकते हो कि हमें यहाँ पर 24 का डिस्टेंस दिया हुआ है। तो इसी को सबसे पहले ऑफसेट करेंगे हम लोग यहाँ से तो यहाँ तक 24। तो इसे ड्रॉ कर लेते हैं। मैं एक न्यू फाइल ले लेता हूँ। न्यू फाइल प्लस करेंगे AutoCAD में। कुछ सेटिंग्स चेक कर लेते हैं। यूनिट मिलीमीटर में होना चाहिए, डेसिमल होना चाहिए, प्रिसीजन आप रख सकते हैं 0.00। ओके, तो ये मैंने यूनिट सेट कर दिया है। नीचे आपका ग्रिड मोड आप चाहो तो ऑफ कर सकते हो यहाँ से। यहाँ पर आप डायनामिक इनपुट को ऑन रखिए। डायनामिक इनपुट से आप जो भी टाइप करेंगे वो डिस्प्ले में टाइप होगा, आपका वैल्यूज़ आपको डिस्प्ले में यहाँ पर नज़र आएंगी इंस्टेड ऑफ कमांड लाइन। तो कमांड लाइन की जगह आपको डिस्प्ले पर ही यहाँ पर कर्सर के बिल्कुल बाजू में आपको नज़र आएंगी। तो इसके लिए ये ऑन रखिए। ऑर्थो मोड को ऑन कर लीजिए और यहाँ पर ऑब्जेक्ट स्नैप को ऑन कर लीजिए। और ऑब्जेक्ट स्नैप में सारे आप चाहो तो सारे यहाँ पर पॉइंट्स को ऑन रख सकते हो। हमें सबकी ज़रूरत जनरली पड़ती है और कोई भी प्रॉब्लम हमें नहीं आती। तो चलिए फ़िलहाल मैं एक वर्टिकल लाइन ले लेता हूँ। तो ड्राइंग की जैसे कि साइज़ में देख पा रहा हूँ तो हाइट लगभग मुझे यहाँ पर 50 के आसपास लग रही है। तो हम अंदाजे एक लाइन ले लेते हैं, सिक्सटी एम एम की ले लेते हैं वर्टिकल। ये सेंटर लाइन में ले रहा हूँ। तो देखिए छोटा सा बिल्कुल यहाँ पर लाइन ड्रॉ हुई है। तो आपको कभी-कभी होता है कि डिस्प्ले में लाइन नज़र नहीं आती क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा छोटी यहाँ पर बनी हुई होती है। तो आप अपने माउस से डबल मिडल माउस बटन को क्लिक कर सकते हो तो आपकी जो लाइन है वो आपके सामने आ जाएगी जो आपने ड्रॉ की होगी। तो डबल मिडल माउस आपको क्लिक करना है। तो ये देखिए हमारी लाइन सामने आ चुकी है। अब यहाँ पर मैं इसके सेंटर में एक लाइन ड्रॉ कर लेता हूँ। जो मिड पॉइंट है उसे हम लोग ट्रैक कर लेंगे। तो ट्रैकिंग के लिए यहाँ पर हमें ऑब्जेक्ट स्नैप ट्रैकिंग को ऑन करना पड़ेगा। इसे भी ऑन कर लीजिए ऑब्जेक्ट स्नैप ट्रैकिंग, ताकि हम मिड पॉइंट को इस तरह से ट्रैक कर पाएँ। और यहाँ से एक नॉर्मल सी मैं एक सेंटर लाइन ले लेता हूँ।
तो इसमें सेंटर लाइंस की बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। पहले हमें प्रोजेक्शन सारे इसमें क्रिएट करने होंगे। तो ये दोनों लाइंस मैंने ले लिए हैं। और याद रहे कि इसके सेंटर में ही लीजिए, नहीं तो थोड़ा बहुत आगे पीछे होगा तो प्रॉब्लम हो सकती है आपकी। तो अब देखते हैं ड्राइंग। तो मैंने ये पॉइंट ड्रॉ कर लिया है। अब यहाँ से देख सकते हो ये एंगल है 15 डिग्री, हॉरिजॉन्टल से 15 डिग्री पर ये सेंटर लाइन है। तो इस सेंटर लाइन को हम 15 डिग्री पे ड्रॉ कर लेंगे। तो मैं 15 डिग्री पर लाइन ले लेता हूँ, एल फॉर लाइन, एक पॉइंट यहाँ पर दे देता हूँ। और यहाँ पर हम लोग टैब प्रेस करेंगे, एंगल पुट करने के लिए टैब प्रेस करेंगे यहाँ पर, और टैब प्रेस करके यहाँ पर 15 डिग्री हम डाल देंगे, एंटर। तो ये देखिए 15 डिग्री पे एक लाइन हमारी मिल चुकी है। और नेक्स्ट यहाँ पर हम लोगों को यहाँ से भी 15 डिग्री पे एंगल चाहिए। देखिए ये वाली लाइन हमें चाहिए, ये वाली लाइन, इसका भी एंगल 15 डिग्री होगा टू the vertical, vertical को 15 डिग्री होगा ये, और इसको परपेंडिकुलर है। ये मुझे कैसे पता चला, क्योंकि ये इस, ये इस लाइन को ये परपेंडिकुलर है तो ऑटोमेटिकली ये वर्टिकल को 15 डिग्री हो जाएगा। तो ये वाला लाइन बनाने के लिए हमें क्या करना होगा, तो देख सकते हो 24 दिया हुआ है इस पॉइंट से, इस पॉइंट से 24। तो यहाँ पर हमें एक लाइन ड्रॉ करनी होगी, यहाँ से ऑफसेट करना होगा 24। सबसे पहले हम लोग एक लाइन बना लेते हैं यहाँ पर एक 15 डिग्री पे। तो मैं इसे ही रोटेट कर देता हूँ 15 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज। तो सिलेक्ट करेंगे R O for rotate, enter. अब बेस पॉइंट दे देंगे बिल्कुल मिड में, और यहाँ पर आपको कॉपी पर क्लिक करना ज़रूरी है क्योंकि इस लाइन की हमें कॉपी क्रिएट करनी है। कॉपी पर क्लिक कीजिए या फिर सी एंटर कर सकते हो, सी एंटर, और फिर 15 डिग्री आप डाल सकते हो ताकि इसकी कॉपी क्रिएट हो। तो देखिए इस लाइन की एक कॉपी क्रिएट हो गई है जो ये दोनों एक दूसरे को परपेंडिकुलर है। तो इस लाइन से हमें 24 ऑफसेट करना है, तो ऑफसेट ले लेता हूं मैं ओ एंटर, और यहां पर डाल देता हूं 24 एंटर। इस लाइन को ऑफसेट कर देंगे। ये देखिए हमें मिल चुकी है 24 पे एक लाइन। अब देखते हैं और किस लाइंस की हमें ज़रूरत है। फिलहाल इतना काफ़ी है। तो सबसे पहले हम यहाँ के इंटरनल पोर्शन को बना लेते हैं, ये सिंपल होगा हमारे लिए। तो इंटरनल पोर्शन में हमें ये दोनों लाइन चाहिए, दो जो कि इसे पैरेलल है, तो ऑफसेट कर देंगे दोनों साइड में हम लोग इसे। तो यहाँ पर 24 डिस्टेंस हमें नज़र आ रहा है, तो 12 12 दोनों साइड में हमें ऑफसेट करना होगा इसे। तो हम लोग ऑफसेट कर लेते हैं, ओ एंटर 12 एंटर। अब इस लाइन को ऑफसेट बोथ साइड में, ये हो गया। तो 24 का ऑफसेट हमने कर दिया यहाँ पर।
अब यहाँ पर इस आर्क को ड्रॉ करना है। ये आर्क है, इसका जो सेंटर हमें नजर आ रहा है यहाँ पर है, 14 रेडियस है, मतलब ये जो डिस्टेंस होगा इस पॉइंट से तो इस पॉइंट तक ये 14 mm होगा। इस पॉइंट से इस पॉइंट तक हमें 14 mm डिस्टेंस लेना है। तो सिंपल हम ऑफसेट करेंगे यहाँ पर 14 mm सेंटर लेने के लिए। इस पॉइंट से हम लोग 14 mm ऑफसेट करेंगे, ओ एंटर, 14, 14 एंटर, और इस लाइन को ऑफसेट कर देंगे और यहाँ से एक सर्कल हम लोग आर्क ड्रॉ कर सकते हैं। तो ये ट्वेल्व ऑफसेट हुआ या नहीं मैं चेक कर लेता हूँ। D I for distance measurement, okay ये ट्वेल्व है, टोटल ट्वेंटी फोर। यहाँ पर सेंटर मिल चुका है, सी एंटर, सेंटर यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर डाल देंगे हम लोग सर्कल की रेडियस जो कि है फोर्टीन, एंटर। ये देखिए हमारा सर्कल ड्रॉ हो गया है। एक्स्ट्रा पोर्शन को तुरंत डिलीट कर दे, वरना बाद में आपको कंफ्यूजन क्रिएट होगी, क्योंकि देखिए यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा प्रोजेक्शंस लाइंस हमें यहाँ पर नज़र आ रही हैं, तो इसलिए यहाँ पर आप इसे ट्रिम कर दीजिए, टी आर डबल एंटर। ये देखिए सबसे पहले मैं इस आर्क को एक्स्ट्रा पोर्शन को ट्रिम कर देता हूँ, ये लाइन भी मैं ट्रिम कर देता हूँ जो इससे बाहर आ रही है। तो ये देखिए इस आर्क को डिलीट डायरेक्ट, ये हो गया। ये पोर्शन हमारा क्रिएट हो चुका है। देखिए इंटरनल, ये एक्स्ट्रा लाइंस भी हमें इसके बाद नहीं चाहिए, एक्स्ट्रा लाइंस हैं देख सकते हो यहाँ पर। इस लाइन के बाद कोई भी लाइन हमें ज़रूरत नहीं है, तो हम इसे भी ट्रिम कर सकते हैं यहाँ पर। तो ये इंटरनल पोर्शन हमारा बन चुका है। अब नेक्स्ट हम लोग क्या करेंगे, आउटर पोर्शन बनाएंगे, जिसमें लगभग एक, दो और ये तीन टाइप के आर्क्स यहाँ पर हैं। तो तीन, तीनों टाइप के आर्क्स मुझे कैसे पता चला, तो यहाँ पर इसकी एक रेडियस दी हुई है देखिए फोर्टी, इस बड़े वाले आर्क की, इसकी एक रेडियस दी हुई है सिक्सटीन और इसकी भी दी हुई है थर्टी। इससे मुझे पता चला कि यहाँ पर तीन टाइप के यहाँ पर आर्क का यूज़ किया गया है। तो सबसे पहले मैं इस फोर्टी एम एम के सर्कल को ड्रॉ कर लेता हूँ, जिसका सेंटर हमें यहाँ पर नज़र आ रहा है इस एरो की वजह से, यहाँ से है सेंटर। तो फोर्टी एम एम हम लोग ड्रॉ करेंगे इसे, सी एंटर, सेंटर यहाँ पर दे देंगे और फोर्टी एंटर, रेडियस फोर्टीन एंटर। तो ये फर्स्ट सर्कल हो गया। सेकंड सर्कल ड्रॉ करेंगे जो कि है थर्टी, इसका भी सेंटर हमें पता है इस पॉइंट पे, मगर इस बीच वाले सर्कल का पता नहीं है। देखिए रेडियस सिक्सटीन, इसका सेंटर कहीं यहाँ पर है। तो जिसका सेंटर पता नहीं है उसे ड्रॉ मत कीजिए, उसे हम लोग फिलेट या फिर टेन टेन रेडियस का यूज़ करके भी बाद में क्रिएट कर सकते हैं। तो जिसका सेंटर पता है उसी को आप बनाइए यहाँ पर। तो थर्टी रेडियस है यहाँ पर, इस पॉइंट से थर्टी एम एम मैं एक सर्कल ड्रॉ कर लेता हूँ, सी एंटर, यहाँ पर थर्टी एंटर, तो ये दोनों सर्कल ड्रॉ हो चुके हैं, देख सकते हो हमें सिर्फ ये पोर्शन रिक्वायर्ड है, ये इंटरनल, ये इतना पोर्शन, बाकी का एक्स्ट्रा मैं ट्रिम कर देता हूँ यहाँ पर, टी आर डबल एंटर, ये वाला, ये वाला, तो ये सारे पोर्शन हमने ट्रिम कर दिया है। तो अब देखते हैं कि यहाँ पर हमें और क्या-क्या ड्रॉ करना बाकी है। तो ये लास्ट जो है 16 एम एम रेडियस का यहाँ पर फिलेट कर सकते हैं हम लोग इन दोनों आर्क के बीच, जो यहाँ पर हमें कॉर्नर नज़र आ रहा है। तो यहाँ पर मैं एफ एंटर करता हूँ, आर एंटर फॉर रेडियस, और उसके बाद यहाँ पर मैं 16 एम एम डाल देता हूँ, 16 एंटर, और इन दोनों पे क्लिक। तो देखिए ये ट्रिम नहीं हो रहा क्योंकि यहाँ पर नो ट्रिम है। तो मैं यहाँ पर, अ, पहले सेट कर लेता हूँ नो ट्रिम का trim, F enter, R enter, 16 enter. अब यहाँ पर ट्रिम ऑप्शन है, यहाँ पर क्लिक कीजिए और यहाँ पर ट्रिम पे सिलेक्ट कीजिए। तो ये देखिए ये एक्स्ट्रा पोर्शन ट्रिम हो जाएगा। स्पेस प्रेस कीजिए और इसे भी आप फिलेट कर दीजिए। तो ये पोर्शन हो गया। अब ये वाला पोर्शन भी हमें रिक्वायर्ड नहीं है, बस इसी लाइन तक हमारा लास्ट है, तो इसे भी टी आर डबल एंटर करके इसे भी हम लोग ट्रिम कर देंगे। ये एक्स्ट्रा लाइन है तो हम इसे भी डिलीट कर सकते हैं। फिलहाल मैं एक्स्ट्रा सेंटर लाइंस भी डिलीट कर देता हूँ अब। तो ये सारी चीज़ें हमारी बन चुकी है, कंप्लीट हो चुका है ड्राइंग। तो अब हम इस प्रोजेक्शंस को डिलीट कर सकते हैं और ये वाला भी हमें रिक्वायर्ड नहीं है फ़िलहाल, आप चाहो तो रख सकते हो। सेंटर लाइन रिक्वायर्ड है, इसे डिलीट मत कीजिए, ये आगे हमारे काम आएगा। और वर्टिकल भी लाइन यहाँ हमें काम आएगी, ये वाली भी लाइन डिलीट मत कीजिए। मेन दो रेफरेंस लाइंस रहने दीजिए। तो ये कंप्लीट हो चुका है हमारा एक साइड। अब दूसरे साइड देखते हैं। तो दोनों साइड्स के जो पॉइंट्स हैं ओरिजिन यहाँ पर, तो उनके बीच यहाँ पर 188 का गैप है। हम डायरेक्टली ऑफसेट कर सकते हैं 188 और हमें ये पॉइंट मिल जाएगा। तो हम यहाँ पर जाएंगे, हॉरिजॉन्टल लाइन को क्लिक करके इस तरह से एक्सटेंड कर देंगे यहाँ पर और ऑफसेट करेंगे 188, ओ एंटर, 188 एंटर, और इस लाइन को ऑफसेट करेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर हमें मिल चुका है ये लाइन। अब हम यहाँ पर नेक्स्ट पोर्शन ड्रॉ करने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पर भी सेम हम पहले प्रोजेक्शंस ड्रॉ करेंगे। एंगल 15 है, यहाँ पर भी देख सकते हो, मगर नीचे की तरफ, पिछले बार ऊपर की तरफ था, इस बार हमारा ये नीचे की तरफ है। तो हम इसे एंगल में ले लेंगे। यहाँ पर दो लाइंस लेंगे एंगल 15 में, एक हॉरिजॉन्टल से नीचे की तरफ 15 में ये वाली और एक ये वाली। सबसे पहले ये वाली ले लेता हूँ मैं, सिंपल सा।
एल फॉर लाइन तो यहाँ से नीचे की तरफ हमें चाहिए, तो यहाँ से देखिए आप 180 डिग्री दिखा रहा है यहाँ पर पॉजिटिव हॉरिजॉन्टल से टैब। 180 डिग्री पे हमारा यहाँ पर एंगल शो हो रहा है इस साइड की लाइन, तो हम 180 प्लस 15 यहाँ पर डालेंगे, 180 प्लस 15 195, तो एंगल डाल दिए 195 एंटर, तो ये लाइन हमारी बन जाएगी। ये हॉरिजॉन्टल से 15 डिग्री, ये टोटल 180 डिग्री हो गया और ये 15 डिग्री, तो ये हमारी लाइन ड्रॉ हो गई है। अब इस लाइन को भी रोटेट कर देंगे 15 डिग्री एंगल में, तो हम R O for rotate, enter, base point, copy के लिए सी एंटर प्रेस कीजिए और यहाँ पर 15 डिग्री डाल सकते हो। एंटी क्लॉकवाइज के लिए प्लस में 15 डिग्री और क्लॉकवाइज के लिए माइनस में 15 डिग्री आप डाल सकते हो। तो 15 डिग्री एंटर, और ये हमारा बन चुका है ये लाइन। अब नेक्स्ट यहाँ से ऑफसेट करना है हमें, देखते हैं ऑफसेट का क्या डिस्टेंस है। इस पॉइंट से इस पॉइंट का एंड पॉइंट 27 डिस्टेंस है यहाँ पर, तो मैं ऑफसेट कर देता हूँ 27 ओ एंटर, 27 एंटर, और यहाँ पर मैंने ऑफसेट कर दिया। और उसके बाद हम लोग अंदर का पोर्शन बनाने वाले हैं, तो इसके लिए देखिए ये जो आर्क है इसका हमें इस सेंटर पॉइंट यहाँ पर पता है, यहाँ पर दिखाया हुआ है, देखिए 27 रेडियस है इसकी, 27 रेडियस सेंटर पॉइंट यहाँ पर है। तो इस पॉइंट से हम ये आर्क ड्रॉ कर सकते हैं और इनके बीच का गैप जो है वो है 27। तो 27 का गैप है और 27 का आर्क है, यहाँ पर दोनों चीज़ें हैं। तो चलिए यहाँ पर मैं ले लेता हूँ ओ फॉर ऑफसेट। ऑफसेट जो है वो 27 का हाफ होगा, यहाँ पर 27 का हाफ होता है 13.5, तो 13.5 हम लोग यहाँ पर ऑफसेट करेंगे इस लाइन को ऊपर की तरफ और इसी लाइन को नीचे की तरफ, और इसी पॉइंट से सर्कल लेकर हम यहाँ से ड्रॉ करेंगे एक सर्कल जिसकी रेडियस भी 27 है, एंटर। तो ये आर्क भी हमारा ड्रॉ हो चुका है। अब एक्स्ट्रा पोर्शन हम लोग ट्रिम कर देंगे तुरंत ताकि हमें आगे दिक्कत ना आए। ट्रिम करना ज़रूरी है, अपने ड्राइंग को जितना क्लियर रखेंगे उतना ज़्यादा अच्छा होगा। तो ये दोनों ट्रिम हो गए, इसे भी डिलीट कर देंगे। और इस लाइन के आगे, इस लाइन के आगे हमें कोई भी लाइन रिक्वायर्ड नहीं है तो हम इसे भी ट्रिम कर देंगे यहाँ पर। और यहाँ पर इस लाइंस को भी हम लोग ट्रिम कर लेते हैं, ठीक है। अब आउटर पोर्शन हम लोग ड्रॉ करेंगे, तो आउटर पोर्शन देख लेते हैं। सबसे पहले ये वाला सर्कल जो कि है 43 रेडियस का, यहाँ पर देख सकते हो, जिसका सेंटर इस पॉइंट पे है। तो सी एंटर, और यहाँ पर क्लिक करेंगे और 43 यहाँ पर प्रेस करेंगे, एंटर। तो ये हमारा 43 का एक सर्कल ड्रॉ हो गया है। नेक्स्ट सर्कल ये वाला ड्रॉ करेंगे हम लोग, जो कि है 34 का, और 34 का सेंटर इस पॉइंट पे हमें नज़र आ रहा है। तो 34 यहाँ पर सी एंटर करेंगे, सेंटर यहाँ पर दे देंगे एंड 34 एंटर। तो यहाँ पर देखिए हमारा सर्कल आ गया है। अब हमें एक्स्ट्रा पोर्शन जो कि इस साइड में है और इस साइड में है, ये ट्रिम कर देना है, टी आर डबल एंटर, इस पोर्शन को, इस पोर्शन को, यहाँ पर और यहाँ पर। तो ये हमें पोर्शन मिल चुका है। ये कॉर्नर मिल रहा है जहाँ पर हमें फिलेट करना होगा, जो कि है 16 रेडियस का। तो F enter, R enter, 16 enter. अब यहाँ पर अप्लाई कर देंगे स्पेस, यहाँ पर भी अप्लाई कर देंगे। तो ये पिछली बार की तरह हमने ये भी कंप्लीट कर लिया है। अब ये वाला यहाँ से भी ट्रिम हो जाएगा, ये जो आर्क है इसे ट्रिम कर देंगे। इस एक्स्ट्रा लाइन को भी हम लोग अब ट्रिम कर देंगे। हमारा ये पोर्शन भी कंप्लीट हो चुका है। इन एंगुलर लाइंस को भी डिलीट कर देंगे और इस वर्टिकल लाइन की भी अब ज़रूरत नहीं है तो डिलीट कर देंगे, तो उन लाइंस को भी डिलीट कर देंगे। नेक्स्ट अब यहाँ पर हमें बीच का पोर्शन बनाना है, देख सकते हो। तो ये जो टोटल डिस्टेंस इनके बीच नज़र आ रहा है वो 20 एम एम का है। तो मैं ऑफसेट कर देता हूँ both side 10 M M, O for offset, 10 enter. तो ये ऑफसेट ऊपर की तरफ और नीचे की तरफ, ये हो गया 10 10 M M offset. Extra portion आप चाहो तो यहाँ पर ट्रिम कर सकते हो फिलेट में ये आ, तो इसे ट्रिम कर देते हैं। टी आर सिंगल एंटर करेंगे इस बार और इस आर्क और इस आर, दोनों आर्क को सिलेक्ट करेंगे एंड स्पेस करेंगे और अब इन्हें हम ट्रिम करेंगे। देखिए ये पूरा के पूरा यहाँ पर ट्रिम हो जा रहा है क्योंकि हमने एज ए लिमिट इस आर्क को सिलेक्ट किया। इसके बाद का जो भी पोर्शन होगा वो ट्रिम हो जाएगा। तो ये ट्रिम हो गया। अब हम इसमें फिलेट करेंगे। देखिए यहाँ पर फिलेट है 45 और नीचे की तरफ 20, यहाँ पर ऊपर की तरफ 20, नीचे की तरफ 45। तो 45 और 20 का यहाँ पर दिया गया है। तो F enter, R enter, 45 enter. और एम फॉर मल्टीपल टाइम अगर आपको यूज़ करना है तो एम एंटर कीजिए। और ट्रिम के लिए मैं ट्रिम यहाँ पर नहीं रखूँगा, नो ट्रिम रख दूंगा। तो ट्रिम को शॉर्टकट में किस तरह से करते हैं, टी एंटर करना है और नो ट्रिम के लिए एन एंटर। और यहाँ पर इन दोनों पे क्लिक। देखिए यहाँ का पोर्शन ट्रिम नहीं हुआ। अगर ट्रिम रखते तो ये पोर्शन ट्रिम हो जाता और हमारा आर्क जो है वो गायब हो जाता यहाँ पर। तो ट्रिम नहीं रखना है, नो ट्रिम रखना है। अब नीचे की तरफ 20 का, तो आर एंटर और यहाँ पर 20 एंटर।
और इस पोर्शन में 20 का फिलेट अप्लाई कर देंगे, एक्स्ट्रा पोर्शन यहाँ पर ये जो है ये ट्रिम कर देंगे। तो ये हो गया बीच का पोर्शन। अब थोड़ा सा जो यहाँ पर ग्रूव बचा हुआ है इलोंगेटेड होल टाइप में, तो इसे बना लेते हैं। तो इसका जो ऊपर से गैप है फाइव एंड टेन, तो इसे ऑफसेट कर लेते हैं, ओ एंटर, फाइव एंटर, और यहाँ से ऊपर से फाइव, नीचे से भी फाइव होगा तो नीचे से भी ऑफसेट कर देते हैं। अब यहाँ पर जो देख सकते हो इसका टोटल डिस्टेंस है हंड्रेड एम एम, तो सेंटर से फिफ्टी फिफ्टी एम एम। तो हम लोग क्या कर लेते हैं, इसको, इसका सेंटर पहले हमें फाइंड आउट करना पड़ेगा। तो सेंटर होगा 188 के हाफ में, तो 188 को अगर हम लोग हाफ करेंगे तो हमें मिलेगा 94। तो 94 पे हम लोग एक ऑफसेट ले लेंगे। यहाँ हमें एक लाइन की ज़रूरत पड़ेगी वर्टिकल, इस पॉइंट से 94 O enter, 94 enter and then ये वाला मिल गया। अब यहाँ से 50 M M O enter, 50 enter, अब यहाँ से 50 और यहाँ पर भी 50, T R double enter. इन हॉरिजॉन्टल लाइंस को इसके बाद ट्रिम कर देंगे और ये जो है इन लाइंस को अब आप डिलीट कर सकते हो, सेंटर लाइन भी delete. F for fillet, directly fillet कर दीजिए, एफ एंटर, इन दोनों पे क्लिक, स्पेस, इन दोनों पे क्लिक। पैरेलल लाइंस को अगर आप फिलेट करेंगे तो उनके बीच एक सर्कल क्रिएट हो जाएगा, हाफ सर्कल। तो ये हो गया हमारा, इसे भी डिलीट कर देते हैं। तो ये हमारा कंप्लीट हो चुका है। देखिए जो हमारा रेंच है। अब इसके डायमेंशनिंग करते हैं। तो थ्री डी बनाना है तो इसलिए मैं इसकी कॉपी रख लेता हूँ, C O for copy, click करके बाजू में कॉपी रख लेते हैं। इसे थ्री डी के लिए हम लोग यूज़ कर सकते हैं। सेंटर लाइन डिलीट। अब इसमें हम लोग बाकी की चीज़ें करेंगे, सेंटर लाइन वगैरह। तो ये मैं सेंटर लाइन यहाँ पर छोटी कर देता हूँ, यहाँ से भी एक लाइन ड्रॉ कर देता हूँ ताकि इसे हम सेंटर लाइन में कन्वर्ट कर सकें बाद में। तो ये वाला हमारा हो गया, इसको थोड़ा सा एक्सटेंड कर देते हैं। इन्हें सेंटर लाइन में कन्वर्ट करने के लिए यहाँ से मैं ले लेता हूँ अदर्स लोड, और यहाँ पर ले लेते हैं C for centre line. Okay okay. तो अब मैं इन लाइंस को सिलेक्ट कर लेता हूँ तीनों को, और यहाँ से कर देता हूँ मैं यहाँ पर सेंटर। यहाँ पर देखिए बहुत ही ज़्यादा इनके डॉट्स नज़र आ रहे हैं, गैप बहुत ज़्यादा नज़र आ रहा है। इस तरह का हमें चाहिए तो इसका स्केल हम लोग छोटा कर देंगे। तो यहाँ पर हम लोग जाएंगे बाय लेयर अदर्स, और यहाँ पर कर देंगे पॉइंट टू, कम करना है, छोटा करना है तो वन से कम की वैल्यू यहाँ पर डालेंगे, पॉइंट टू कर देते हैं। ये हो गया। इन्हें कलर भी हम लोग कर सकते हैं, तो मैं इन्हें रेड या फिर ग्रीन कलर यहाँ पर एक्सेस के लिए डाल देता हूँ। अब इसमें हमें डायमेंशनिंग करने हैं, तो डायमेंशंस भी हम लोग इसमें डालने वाले हैं। तो यहाँ पर हम लोग सबसे पहले रेडियस डाल देते हैं कि सबसे ज़्यादा यहाँ पर रेडियस वैल्यू ही है। तो क्लिक करता हूँ मैं यहाँ पर रेडियस पे। तो सबसे पहले ये वाली रेडियस डालते हैं। तो ये डायमेंशन बिल्कुल नॉर्मल है, इसमें कोई भी सेटिंग नहीं किए हुआ है। आपका हो सकता है ये साइज़ छोटा या फिर बड़ा आए। तो इसमें सेटिंग करने के लिए मैं डी एंटर करता हूँ यहाँ पर, और डी एंटर करने के बाद मॉडिफाई में जाएंगे। तो देख लीजिए कौन कौन से सेटिंग करने हैं। सबसे पहले टेक्स्ट में जाना है और टेक्स्ट में टेक्स्ट हाइट, इसे मैं थ्री कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पर मैं करता हूँ, यहाँ पर अबव होना चाहिए, ज़रूरी है। ऑफसेट फ्रॉम डायमेंशन लाइन वन यहाँ पर कर देते हैं वैल्यू, और अलाइन विद डायमेंशन रहने देना है यहाँ पर। Arrow and symbols, arrow and symbols में एरो चेंज करेंगे सेम एज टेक्स्ट साइज, यहाँ पर कर देंगे थ्री। और लाइंस में आप यहाँ पर कर सकते हो एक्सटेंड बियॉन्ड डायमेंशन, ये ठीक है। ऑफसेट फ्रॉम ओरिजिन, तो कि ऑब्जेक्ट से जो गैप है इसे भी हम वन कर देते हैं। और यहाँ पर कलर भी सिलेक्ट कर लीजिए जैसा कि हमने उसमें अप्लाई किया हुआ है। तो मैं यहाँ पर येलो कलर का टेक, टेक्स्ट और ये, ये भी येलो कर देते हैं। और जो टेक्स्ट है उसका भी कलर हम लोग यहाँ से सेलेक्ट कर लेते हैं, ग्रीन या फिर ये ब्लू कलर में हम लोग रख लेते हैं। या फिर मैं इसे टेक्स्ट को येलो कर देता हूँ और ये जो लाइंस हैं उन्हें मैं रेड कर देता हूँ, ये ठीक है। ये हो गया हमारा। और एक सिंबल आपको करना है फिट में, प्लेस टेक्स्ट मैनुअली करना है, क्योंकि इस ड्राइंग में जो टेक्स्ट वगैरह है बहुत ही ज़्यादा कंजेस्टेड यहाँ पर डायमेंशंस है, तो हमें टेक्स्ट को मैनुअली प्लेस करना यहाँ पर ज़्यादा अच्छा रहेगा। ओके करते हैं और यहाँ पर एरो कर दीजिए ताकि हमारे जो लाइन है वो पूरी आए। दिखा देता हूँ कौन सी लाइन। ये जो लाइन देखिए यहाँ पर सेंटर से शो नहीं कर रहा है, कंप्लीट लाइन हमें शो नहीं कर रही है, जिसकी वजह से अगर हम लोग यहाँ पर डालेंगे अगर यहाँ पर तो इसका सेंटर तक नहीं जाएगा ये लाइन और हमें पता नहीं चलेगा कि इसका सेंटर आखिर है कहाँ। तो इसके लिए हमें पूरी लाइन दिखाना ज़रूरी है, तो उसके लिए हमें ये वाली सेटिंग करना ज़रूरी है। मॉडिफाई में फिट में जाना है और यहाँ पर एरो कर दीजिए, ओके क्लोज। तो देखिए ये अब लाइन जो है पूरी सेंटर तक जा रही है, तो हमें पता चल जाएगा कि यहाँ पर इसका सेंटर है। तो ये आ, हमारा दो डायमेंशन हमने डाल दिए हैं। अब यहाँ पर ये वाला 43 स्पेस रिपीट करने के लिए यहाँ पर 16 mm स्पेस, इसका भी यहाँ पर 34 सेंटर यहाँ पर हमें दिखा रहा है इसका भी। तो ये हो गया। बाकी के रेडियस डाल देते हैं 20 स्पेस, यहाँ पर 45 स्पेस। तो सारे सेटिंग्स मैंने आपको बता दिए हैं, उस हिसाब से आप यहाँ पर डाल सकते हो। तो ये सारे रेडियस आई थिंक यहाँ पर मैंने डाल दिए हैं। अब हम इसमें जो अलाइन डायमेंशन है ये डालेंगे। अलाइन, अलाइन डायमेंशन में आप इस पॉइंट से इस पॉइंट तक जो है ट्वेंटी सेवन डाल सकते हो।
अब नेक्स्ट इसमें हम ये वाला डिस्टेंस यहाँ से तो यहाँ तक 27 ये हो गया। अब एंगल हमें दिखाना है 15 डिग्री का, ये एंगल लाइन हमें दिखाना है तो हमने उसे डिलीट कर दिया लाइन को, तो ड्रॉ कर लेंगे एल फॉर लाइन, इस पॉइंट से मिड पॉइंट तक एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। मैच प्रॉपर्टी लेंगे, शॉर्टकट है एम ए, मैच प्रॉपर्टी, इस सेंटर लाइन पे क्लिक, इस सेंटर लाइन पे क्लिक, यहाँ पर भी और यहाँ पर भी रिक्वायर्ड होगी इस टाइप की लाइन, और बिल्कुल सेंटर तक इसके 15 डिग्री, मैच प्रॉपर्टी, इन दोनों पे क्लिक। ठीक है, अब एंगल डाल देते हैं यहाँ पर, एंगुलर लाइन हॉरिजॉन्टल से लेकर इस लाइन तक 15 डिग्री, स्पेस इस पर और इस पर 15 डिग्री। तो ये दोनों को 15 डिग्री हमने कर दिया है। अब यहाँ पर कोई और डायमेंशंस बाकी है या नहीं देख लेते हैं। ये सारे डायमेंशंस हो गए हैं। अब यहाँ पर इस साइड में हम डालेंगे डायमेंशंस। तो यहाँ पर ले लेता हूँ रेडियस सबसे पहले, ये वाली रेडियस डाल देते हैं 14, फिर ये वाली 40 एम एम, इसको थोड़ा नीचे ले लेंगे। ओके, स्पेस ये वाला होगा हमारा 16, स्पेस ये वाला होगा हमारा 30। ये रेडियस सारे हमने डाल दिए हैं। अब होगा यहाँ पर अलाइन डायमेंशन, इन दोनों के बीच जो है 24 का गैप है, तो ये 24, और यहाँ पर और कौन से डायमेंशंस हैं 27, ओके, ये यहाँ से तो सॉरी स्पेस इस पॉइंट से इस पॉइंट तक 24 का गैप है। तो ये हो गया। यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमारे सेंटर लाइन के ऊपर जो है हमारे डायमेंशन लाइन यहाँ पर शो हो रही है। तो आप इसे बैक में सेंड कर सकते हो। तो इसे बैक में सेंड करने के लिए आप डायमेंशन लाइन को सिलेक्ट कीजिए, डायमेंशन को सिलेक्ट कीजिए, मॉडिफाई में जाकर सेंड टू बैक कर सकते हो यहाँ पर। तो सेंटर लाइन के पीछे चली गई हमारी लाइन, और dimension line select, send to back, तो पीछे चली गई। सेंटर लाइन ऊपर होना चाहिए। ये हो गया। अब लीनियर लेते हैं और हॉरिजॉन्टल गैप इन दोनों पॉइंट के बीच 188 का है, तो इसे भी शो कर देते हैं 188। और यहाँ पर इन दोनों के बीच 5 एम एम का गैप, कंटिन्यू डायमेंशन कर देंगे यहाँ पर।
और यहाँ पर थोड़ा सा स्ट्रेच कर लेते हैं, यहाँ से ले लेंगे कंटिन्यू डायमेंशन और यहाँ पर टेन एम एम का gap. Okay, five ten and total यहाँ पर अगर दिखाना चाहते हो तो यहाँ पर टोटल होगा ट्वेंटी एम एम, बाहर रख सकते हो आप। टोटल है ट्वेंटी एम एम और ये स्लॉट के डिस्टेंस हम डाल सकते हैं hundred M M, centre to centre, hundred का गैप है यहाँ पर। तो ये देख सकते हो हमारा ये जो ड्राइंग है उसमें सारे डायमेंशंस के साथ हमने पूरी तरह से कंप्लीट कर लिया है। पहली बार में आपको ज़रूर थोड़ा सा इसमें प्रैक्टिस करने की ज़रूरत पड़ेगी, उसके बाद आप नेक्स्ट टाइम से उसे अच्छे से बना सकते हो। नेक्स्ट अब हमें इसे थ्री डी में कन्वर्ट करना है, तो थ्री डी कमांड्स भी हमारे सामने होना चाहिए। तो उसके लिए हमें वर्क स्पेस को यहाँ पर चेंज करना होगा। तो वर्क स्पेस को चेंज करने के लिए यहाँ पर जाएंगे हम इस एरो में और यहाँ पर हमें पहले तो वर्क स्पेस को ऑन कर लेना है। यहाँ पर एनोटेशन, ड्राफ्टिंग एंड एनोटेशन, यहाँ पर थ्री डी बेसिक्स में चले जाते हैं, हमें ज़्यादा कमांड्स की ज़रूरत यहाँ पर नहीं पड़ेगी। अब यहाँ पर हमें इसे ऑर्बिट करना है, थोड़ा थ्री डी में देखना है, तो आप व्यू क्यूब को कॉर्नर पे यहाँ पर लेफ्ट साइड के कॉर्नर पे यहाँ पर क्लिक कर सकते हो। इससे का आपको एक आइसोमेट्रिक व्यू नज़र आएगा। आप ग्रिड ऑन कर लीजिए ताकि आपको प्लेन विजिबल हो जाए। तो ये हो गया। आप चाहो तो शिफ्ट प्लस मिडल माउस से यहाँ पर ऑर्बिट इस तरह से कर सकते हो। दोनों को प्रेस करके होल्ड करना है, आप इस तरह से इसे देख सकते हो। तो इसे अब हम लोग प्रेस पुल करके इसे थ्री डी में कन्वर्ट करेंगे। यहाँ पर प्रेस पुल है। अब देखिए ये वाला पोर्शन, इसे मैं टेन एम एम पे करूँगा, तो ये टेन एंटर क्लिक करके, तो देखिए ये थ्री डी में कन्वर्ट हो गया है, मगर टू डी की तरह नज़र आ रहा है। तो यहाँ पर आपको इसका विजुअल स्टाइल चेंज करना होगा। यहाँ पर जाइए आप टू डी वायर फ्रेम, यहाँ से कर दीजिए shaded of grey, shades of grey with edges कर दीजिए, शेडेड विथ एजेस कर दीजिए। रियलिस्टिक अभी नहीं करना है, शेडेड विथ एजेस मैंने कर दिया है यहाँ पर। अब थ्री डी की तरह नज़र आ रहा है, देख सकते हो। अब मैं अगेन इसे भी प्रेस पुल करता हूँ, टेन एंटर, और ये वाला जो है पोर्शन इसे मैं करता हूँ सिक्स एम एम पे, सिक्स एंटर, और इसका जो बीच का पोर्शन है उसे भी करेंगे फोर एम एम पे, फोर एंटर। अब इन्हें सेंटर में लाना है क्योंकि ये वन साइडेड है, देखिए नीचे का ये पोर्शन बीच का, तो इसे ऊपर की तरफ लेके आना है हमें। तो सबसे पहले तो ये बीच का पोर्शन जो है उसे मैं वन एम एम ऊपर की तरफ ले लेता हूँ, मिडल में one M M one enter. तो ऊपर लेने के लिए मैंने क्या किया, सिंपल सेलेक्ट किया ऑब्जेक्ट को, एरोज आ रहे हैं यहाँ पर मूव के, ऊपर का एरो सेलेक्ट किया, ऊपर की तरफ लेके गया इसे, और वन एंटर, ये हो गया। अब दोनों को सेलेक्ट करते हैं, इसे भी और इसे भी, दोनों को सेलेक्ट किया और ऊपर का एरो क्लिक किया ऊपर की तरफ, टू एंटर, तो ये दोनों को दो एम एम पर ऊपर कर दिया है। अब देखिए ये बिल्कुल सेंटर में आ चुका है हमारा।
ये हो गया हमारा। अब इसे ये देखिए ऑब्जेक्ट्स ये अलग अलग हैं, मतलब ये जॉइंट नहीं है सारे। तो इन्हें जॉइंट करने के लिए हम क्या करेंगे, यूनियन करेंगे। यू एन आई शॉर्टकट है या फिर यहाँ पर भी यूनियन कमांड है। यूनियन ले लीजिए, पूरे ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट कीजिए और एंटर प्रेस कीजिए यहाँ पर। ये हमारा पूरी तरह से यूनियन हो चुका है। अब इसे क्लिक करके इसे थोड़ा साइड में ले लीजिए और यहाँ से आप टू डी स्केच को यहाँ पर डिलीट कर सकते हो। अब यहाँ पर आप रियलिस्टिक व्यू देख सकते हो इसका, और रियलिस्टिक व्यू देखने के बाद आप इसमें मटेरियल भी अप्लाई कर सकते हो। मटेरियल के लिए आपको प्रेस करना है एम ए टी। तो यहाँ पर मैं स्टील अप्लाई कर देता हूँ। तो होम, यहाँ पर ऑटोडेस्क लाइब्रेरी रहेगी और ऑटोडेस्क लाइब्रेरी में यहाँ पर मेटल्स, और मेटल में देखिए यहाँ पर अलग-अलग मेटल्स हैं, एल्यूमिनियम है, अलग-अलग यहाँ पर एलॉय भी हैं सारे। तो यहाँ पर स्टील देखते हैं कहाँ पर है। स्टेनलेस स्टील यहाँ पर आप देख सकते हो, स्टेनलेस स्टील इस तरह से है। तो आप इसे ट्रैक करके ड्रॉप कर सकते हो इसके ऊपर। ये हो गया हमारा अप्लाई। ये वाला चाहो तो ये वाला अप्लाई कर सकते हो। तो जो भी आपको ठीक लगे उस तरह का मटेरियल आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। इसे मैं क्लोज कर देता हूँ। तो ये ब्लैक कलर में आ गया है। अगर आपको नज़र नहीं आ रहा है तो मैं इसमें एल्यूमिनियम अप्लाई कर देता हूँ, जिससे ये थोड़ा वाइट कलर में नज़र आए, सिर्फ और सिर्फ विजिबल होने के लिए। एल्यूमिनियम में भी ज़्यादा कुछ ठीक से नज़र नहीं आ रहा। ये रेंडरिंग के बाद बहुत ही अच्छा नज़र आता है। तो ठीक है, मैंने एक मटेरियल अप्लाई कर दिया है। तो ये देखिए हमारा रेंच भी यहाँ पर रेडी हो चुका है। तो इस तरह से आप two D plus three D wrench बना सकते हो। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इसकी प्रैक्टिस आप ज़रूर कीजिए। ये स्पेशली मैंने मैकेनिकल इंजीनियर्स के लिए बनाया था, एक स्टूडेंट की डिमांड पर। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।